अर्नो गोस्वामी को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है अर्नो गोस्वामी फिर से एक बड़ी मुसीबत में फश्चते हुए नजार आ रहे हैं जैसा कि आप सब को बता है कि अर्नो गोस्वामी एक पहले भी जेल जा चुके हैं जलोजा जेल में और उसमें जो है मेन जी सामने आया था उसमें अन्वय नाइग केस था था ज्यल केस अन्वय नाइग केस के वजह से अर्न्व गोश्वामी जेल गए थे लेकिन अभी फिर से वही सीङ्वेशन क्रियेट कर दिया गया है अभी Caleb है अभी अभी जो बड़ी बोला गया है section 05 और national security act के तहट ये जो है FIR दज कराया गया है जिसमें बोला गया है कि बाला कोट में जो बाला कोट में attack हुआ था उसका जो secret mission था उसको leak करने के जुर्ण में अर्णव गोस्वामी को जल से जल arrest करना चाहिए और ये जो case दज कराया गया है ये मुंबई में दज करवाया गया है एक case जो दज करवाया गया है कांधी बली में दज करवाया है मुंबई के कांधी बली एरिया में और दूस हथाने में और साथ में दूसा case जो दज करवाया है वो बांधरा एरिया में दर्ज करवाए गया है तो अर्नौ गोस्वामी के खिलाब कांग्रेस लीडर ने दो-दो केश दर्ज करवाए गया है Section 5 और National Security 1 के तहर जो है ये FIR दर्ज करवाई गयी है और सीधे सीधे बोला गया है कि अर्नाव गोस्वामी को चल से जल अरेस्ट किया जाया क्योंकि उन्होंने जो है एक नेशनल सीक्योर्टी का जो एक सामना काम था उसको जो है लीग किया था एक नेशनल सीक्योर्टी की जो इनफॉर्मेशन थी उसको लीग किया था इस पर जो की अर्नाव गोस्वामी ने नेशनल सिक्योर्टी को जो है लीग किया है और ये सबसे एक भद्दा मजाक है नेशनल सिक्योर्टी के साथ में तो काफी बड़े बड़े आरोप लगाए गए हैं अब इसमें देखते हैं कि मुंबई पुलिस क्या इस पर क्या बड़ा कारवाई अब आप वैजिए का क्या ऊपिनियान है इसमें आप अपना ऊपिनियन कमेंट बॉक्स म бути अपनोग गोस्वामी को लेकर आपना ऊपना ऊपनीन कमेंट बॉक्स मेंट वीडियो को जज़ज़ शयदा सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें गई